वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपका मुता दूँ अगर आपने हमारे चैनल को सस्काइब नहीं किया है तो सस्काइब कर ले क्योंकि मैं आपके लिए ऐसी वीडियो जली रहे के आता हूँ दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं जियो के बारे में तो आए शुरू करते हैं दोस्तो जैसा कि आप लोगों ने सुना होगा कि जियो का आफ़र बंद होने वाला है और हम और आप लोग अब इसको यूज नहीं कर पाएंगे एरटेल ने ट्राई को जाके बोलागी जियो ने अपना जो आफ़र दिया है एप्पी न्यू इयर के नाम से वो गलत है और उसका वो गलत फाइदा उठा रहे हैं और ट्राई ने जियो को 6 जनरी तक का टाइम दिया था कि आप बताएं कि आपने एप्पी न्यू आफ़र क नाम पे क्या दिया है तो दोस्तों अब जियो ने उसका जवाब दिया और अभी जाके हम लोग को पताचला है कि जियो जो है मार्केट में बहुत ही जारा लूग ऐसा बोल ले है कि जियो से पूछा उन्होंने मुझे बताया कि जीयो ने अपना जो offer है 31 मार्ज तक का भो अभी जारी ही रखा है उसका मुझे एक message भी μεला था आज ही आज मुझे message मिला कि जीयो ने अपना जो offer है उसको बढ़ा दिया है 31 मार्च तक आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं मगर उसमें कुछ रिस्ट्रिक्शन्स हैं कि आप परड़े के हिसाब से एक जीबी डेटा ही यूज़ कर सकते हैं और उसके बाद आपको 128 के भी पर सेकेंड मिलेंगी दोस्तों ये बहुत ही जादा हम लोग के लिए परशानी वाली बात है कि हम लोग डेली जो 4G यूज़ कर रहे थे अब हम लोग को उतना नहीं मिलेगा लेकिन तब भी ठीक है कुछ ना मिले से अच्छा कुछ भी बेतर है तो दोस्तों और वहाँ पर मुझे एक चीज और पत सकती है तो दोस्तों अगर आपको और इस विशह में चाहिए आपको जीओ के विशह में और भी कुछ चाहिए जानकारी इस तरह की कब बढ़ाई या फिर क्या क्या कुछ आपको चाहिए हमारे चैनल को जरू सब्सक्राइब करें क्योंकि हम ऐसी ही वीडियो अपने चैनल पर लेके आते हैं आप लोगों के लिए तो दोस्तों सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूले और अपने दोस्तों को बताएए कि जीओ एक्स्टेंड हो गया है और आप उसका इस्तेमाल करिए जैसे ही चाहर्जी भी एक्स्टेंड होगा मैं आप लोगों को सबसे पहले अपनी वीडियो देने की कोशिश करूंगा तब तक के लिए बने रहे हैं टेक रेंडर के साथ